Hi guys, welcome back to my channel with another video. तो यार आ चुका हूँ एक और नई वीडियो के साथ वापस। देखिए जो हमारी सीरीज चल रही थी Uttarakhand Geography की, उसमें हम लोग नदी तंत्र को देख रहे थे, जिसमें हमने बात करी थी यमुना नदी तंत्र के बारे में। आज हमारा जो अगला सेशन होगा उसमें हम लोग देखेंगे गंगा नदी तंत्र को। तो चलिए आज हम बात करेंगे गंगा नदी तंत्र के बारे में। तो पहले हम लोग जानते हैं गंगा नदी तंत्र क्या है, ठीक है। बेसिकली जो गंगा नदी तंत्र है ये तीन उपतंत्रों से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। जो पहला उपतंत्र है उसे हम लोग कहते हैं भागीरथी उपतंत्र, दूसरा उपतंत्र जो है इसे कहते हैं अलकनंदा उपतंत्र, तीसरा जो तंत्र है इसे कहते हैं नयार नदी तंत्र, ठीक है। अब देखिए इन तीन बड़ी नदियों के, इन तीन बड़ी बड़े उपतंत्रों के मिलने से ही गंगा नदी का निर्माण होता है। अब देखिए गंगा नदी कोई डायरेक्टली कहीं हिमनद से या किसी जगह से नहीं निकलती है, वो नदियों के संगम करने के पश्चात ही बनती है, जिसमें मुख्य रूप से भागीरथी और अलकनंदा ये दो नदियां देवप्रयाग में जब मिलती है वहाँ पर से गंगा का निर्माण होता है और गंगा आगे को बढ़ती है। तो चलिए मैप के थ्रू हम लोग समझेंगे गंगा नदी तंत्र को। इससे पहले हम लोग समझेंगे इसमें जो हमने पहले बात करी थी भागीरथी उपतंत्र की, ठीक है। तो चलिए भागीरथी उपतंत्र की हम लोग बात करते हैं। तो भागीरथी उपतंत्र में हम लोग जानते हैं कि जो भागीरथी नदी है उसका उद्गम स्थल कौन सा है। तो देखिए भागीरथी नदी बेसिकली ये जो उत्तरकाशी का मैप है, ठीक है, तो ये उत्तरकाशी है। भागीरथी नदी उत्तरकाशी के गंगोत्री ग्लेशियर से 19 किलोमीटर दूर, ठीक है, जो गंगोत्री ग्लेशियर है, गंगोत्री ग्लेशियर के 19 किलोमीटर दूर एक हिमनद है, गंगोत्री हिमनद, ठीक है। गंगोत्री से 19 किलोमीटर दूर एक हिमनद है जिसे कहते हैं हम लोग गंगोत्री ग्लेशियर या गंगोत्री हिमनद। इसी के गोमुख नामक स्थान से निकलती है भागीरथी नदी, ठीक है। जो गंगोत्री हिमनद है, गंगोत्री ग्लेशियर, उसी के बगल में एक गोमुख नामक क्या है, एक स्थान है, ठीक है, गोमुख नामक स्थान है, वहाँ पर से निकलती है भागीरथी नदी। अब देखिए बेसिकली हम लोग यहाँ पर गोमुख है, यहाँ पर गंगोत्री हम लोग मान लें गंगोत्री से 19 किलोमीटर दूर जो गोमुख है, गोमुख से निकलती है भागीरथी नदी। तो भागीरथी नदी में मिलने वाली जो सबसे पहली नदी है जिसको हम लोग भोजगाड़ के नाम से भी जानते हैं। अब यहाँ पर मैं मैप में मेंशन नहीं कर पाया, भोजगाड़ या भोजगाड़ नाम से एक नदी मिलती है जो सर्वप्रथम भागीरथी नदी में मिलती है। इसी के पश्चात इसमें रुद्रगंगा, केदार गंगा, ठीक है, केदार ताल से एक नदी निकलती है जिसको हम लोग कहते हैं केदार गंगा, ठीक है। तो ये केदार गंगा इसमें मिलती है, रुद्रगंगा इसमें मिलती है। इसी के पश्चात भागीरथी थोड़ा सा जल लेकर आगे को बढ़ती है, ठीक है। ये इसका ये पाथ है, गोमुख से निकली, उसमें भोजगाड़ नदी मिली, उसके बाद इसमें रुद्रगंगा और केदार गंगा मिले, ठीक है। इसके बाद ये आगे को बढ़ती है। आगे को बढ़ने के बाद थांगला दर्रे के आसपास से, ठीक है, जो उत्तरकाशी का बॉर्डर है, वहाँ पर से एक नदी मिलती है जिसको हम लोग कहते हैं जाड़ गंगा, ठीक है। जाड़ गंगा नदी इसमें मिलती है। जाड़ गंगा नदी मिलने के पश्चात ये थोड़ा सा आगे बढ़ जाती है, ठीक है। भैरव घाटी नामक जगह पर इसमें क्या मिलती है, जाड़ गंगा नदी मिलती है। तो उसके बाद ये आगे को बढ़ती है। आगे को बढ़ने के बाद इसमें एक नदी मिलती है जिसको हम लोग कहते हैं सिया गंगा, ठीक है। इसमें कौन, चलिए मैं थोड़ा सा जूम करके आप लोगों को क्लियरली दिखाता हूँ। देखिए जैसे ही जाड़ गंगा इसमें मिलती है वहाँ पर से भागीरथी नदी क्या होती है, आगे को बढ़ती है, जिसमें इसमें क्या कौन सी नदी मिलती है, सिया गंगा नामक नदी मिलती है झाला नामक स्थान पर। और ये जो जाड़ गंगा है ये कौन सी जगह पर मिलती है, भैरव घाटी करके, ठीक है। यहाँ पर उतनी जगह नहीं हो पा रही थी इसलिए मैंने बहुत सारी चीज़ें मेंशन नहीं करी, वो मैं बीच में बताते रहूँगा, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर है भैरव घाटी, भैरव घाटी में इसमें जाड़ गंगा मिली। फिर उसके बाद भागीरथी आगे को बढ़ी तो इसमें सिया गंगा मिली जो झाला नामक स्थान पर इससे संगम करती है। अब देखिए झाल, झाला नामक स्थान से जब भागीरथी नदी आगे को मिलती है तो एक गंगोरी नामक जगह पर पहुंचती है, ठीक है। कहाँ पर पहुंचती है, गंगोरी नामक जगह पर पहुंचती है। इस गंगोरी नामक जगह पर इसमें एक नदी मिलती है जिसको हम लोग कहते हैं असीम गंगा, ठीक है। इसमें कौन सी नदी मिली, असीम गंगा नामक नदी मिली। बेसिकली जो असीम गंगा है ये निकलती कहाँ से है, डोडी ताल नामक एक ताल है, ठीक है, एक ताल है डोडी ताल, वहाँ पर से असीम गंगा इसमें मिलती है जो गंगोरी के निकट भागीरथी में मिलती है, ठीक है। गंगोरी के आसपास इसमें कौन सी नदी मिली, असीम गंगा मिली। जो असीम गंगा है ये डोडी ताल से निकलती है। अब गंगोरी से भी भागीरथी नदी आगे को बढ़ती है, ठीक है। गंगोरी से क्या होता है, भागीरथी नदी आगे को बढ़ती है और ये कहाँ पहुँच जाती है, टिहरी में, ठीक है। टिहरी में ये जब प्रवेश करती है तो टिहरी का एक जगह है घनसाली करके, टिहरी में एक जगह है घनसाली करके, तो घनसाली में इसमें कौन सी नदी मिलती है, भिलंगना नदी मिलती है, ठीक है। इसमें कौन सी नदी मिल गई, भिलंगना नदी मिल गई। तो ये जो भिलंगना नदी खतलिंग ग्लेशियर से निकली ये, और यहाँ से जो भागीरथी नदी मिलती है ये घनसाली के निकट, यानी यहाँ इस जगह को गणेश प्रयाग भी कहा जाता है, ठीक है। इस जगह को बोला जाता है गणेश प्रयाग। तो ये गणेश प्रयाग नामक जगह पर संगम करती है भागीरथी और भिलंगना का संगम होता है गणेश प्रयाग पर, जिसे पुराना टिहरी भी कहा जाता था, ठीक है। गणेश प्रयाग को पुराना टिहरी भी कहा जाता था, जो कि अब डैम में डूब चुका है, जो टिहरी डैम है उसमें डूब चुका है पुराना टिहरी, यानी जो गणेश प्रयाग है। तो देखिए गणेश प्रयाग में किस नदी का संगम होता है, भागीरथी और भिलंगना का। अब ये एग्जाम में बनता है भागीरथी और भिलंगना का संगम कहाँ पर होता है, तो भागीरथी और भिलंगना का संगम होता है गणेश प्रयाग, यानी घनसाली के निकट, ठीक है। घनसाली के निकट भागीरथी और भिलंगना का संगम होता है टिहरी में। तो ये जगह होती है पुरानी टिहरी, इसको बोला जाता था पहले, गणेश प्रयाग भी इसको बोला जाता था, ठीक है। अब जो भागीरथी है, सॉरी जो भिलंगना है, भिलंगना नदी में बेसिकली जैसे मेद गंगा है, दूध गंगा, धर्म गंगा, बाल गंगा, ये चार बेसिक जो नदियां हैं, सहायक नदियां, ये भिलंगना की सहायक नदियां हैं, जिसमें सर्वप्रथम धर्म गंगा और बाल गंगा बूढ़ा केदार नामक जगह पर इससे संगम करती है। फिर आगे को बढ़कर इसमें आ, आ, कौन सी नदी मिल जाती है, खतलिंग ग्लेशियर से निकलने वाली भिलंगना नदी इसमें संगम करती है। फिर भिलंगना आगे को बढ़ते हुए घनसाली के निकट गणेश प्रयाग पर संगम करती है भागीरथी नदी से। और यहाँ पर से भागीरथी और उच्च वेग के साथ, ज़्यादा वेग के साथ कहाँ कहाँ को बहती है, पौड़ी की तरह बहती है और देवप्रयाग में जाती है अलकनंदा से ये संगम कर लेती है। तो होप करता हूँ आप लोगों को ये जो भागीरथी उपतंत्र था ये समझ में आया होगा। भागीरथी उपतंत्र बेसिकली गंगोत्री के निकट गोमुख से निकली, उसमें रुद्रगंगा, केदार गंगा, जाड़ गंगा, सिया गंगा, सीम गंगा, इन बड़ी बड़ी नदियों का संगम होते होते ये कहाँ पहुँची, घनसाली के निकट गणेश प्रयाग में पहुँची, जहाँ पर इसमें एक भिलंगना नदी मिलती है जो खतलिंग ग्लेशियर से निकलती है। फिर यहाँ पर संगम होने के पश्चात ये आगे को बढ़ी और देवप्रयाग में अलकनंदा नदी से मिल जाती है। अब हम लोग पढ़ेंगे अलकनंदा नदी उपतंत्र को। अब भागीरथी गोमुख से निकल के देवप्रयाग तक पहुंच गई। अब हम लोग अलकनंदा नदी को लेके आते हैं देवप्रयाग तक, ठीक है। तो चलिए अलकनंदा नदी को हम लोग समझते हैं। तो देखिए जो संतोपत हिमनद से निकलने वाली अलकनंदा नदी है, ये जैसे केशव प्रयाग में पहुंचती है तो ऊपर से एक नदी आती है सरस्वती नदी, ठीक है। जो ये सरस्वती नदी है ये केशव प्रयाग में जाके अलकनंदा नदी से संगम करती है। अब यहाँ पर देवताल से दो नदियाँ निकलती है, एक का नाम है ऋषि गंगा, एक का नाम है हेमगंगा, ठीक है। ऋषि गंगा और हेमगंगा बद्रीनाथ के निकट ऋषि गंगा इसमें मिल जाती है, ठीक है। बद्रीनाथ के निकट ऋषि गंगा इसमें मिल जाती है। अब सर्वप्रथम जो केशव प्रयाग था वहाँ पर सरस्वती नदी इससे मिलती है अलकनंदा नदी से। अलकनंदा नदी केशव प्रयाग से आगे बढ़ी तो ये बद्रीनाथ के समीप पहुँचती है, जहाँ पर इसमें ऋषि गंगा नदी मिलती है। बद्रीनाथ से थोड़ा सा आगे बढ़ती है तो उसके बाद ये पहुंचती है जो हमारा पहला प्रयाग है विष्णु प्रयाग, ठीक है। जो पहला प्रयाग है विष्णु प्रयाग, तो विष्णु प्रयाग में जैसे ही अलकनंदा नदी पहुंचती है तो वहाँ पर इसमें एक नदी मिलती है जिसको हम लोग जानते हैं पश्चिमी धौली गंगा करके, जो बेसिकली पिथौरागढ़ से निकलती है पश्चिमी धौली गंगा। तो पश्चिमी धौली गंगा यहाँ पिथौरागढ़ से आई और विष्णु प्रयाग नामक जगह पर अलकनंदा नदी से मिल जाती है, ठीक है। धौली गंगा यानी पश्चिमी धौली गंगा का और अलकनंदा का संगम कहाँ पर हो रहा है, विष्णु प्रयाग, जो कि हमारा पंच प्रयागों में से पहला प्रयाग है, ठीक है। और विष्णु प्रयाग तक जो अलकनंदा नदी आ रही है इसको जाना जाता है विष्णु गंगा के नाम से, ठीक है। इसको विष्णु गंगा के नाम से जाना जाता है विष्णु प्रयाग तक। जब इसमें धौली गंगा मिलती है, पश्चिमी धौली गंगा, यहाँ पर से इसको अलकनंदा नदी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए विष्णु प्रयाग के बाद जो अलकनंदा नदी है वो आगे को बढ़ती है और पहुंचती है नंद प्रयाग में, ठीक है। नंद प्रयाग तक पहुंचती है चमोली में। तो नंद प्रयाग में इसमें एक नदी मिलती है जो है नंदाकिनी नदी, ठीक है। नंदाकिनी नदी है जो बेसिकली त्रिशूल पर, पर्वत जो है, त्रिशूल पर्वत के समीप में एक नंदा घुंघटी है, नंदा घुंघटी के निकट से निकलती है आ, कौन सी नदी, नंदाकिनी नदी, जो नंद प्रयाग में मिलती है, ठीक है। जो चमोली का जो त्रिशूल पर्वत है, त्रिशूल पर्वत के आसपास ही जो नंदा घुंघटी है, नंदा घुंघटी के वहाँ से निकलती है नंदाकिनी नदी, जो नंद प्रयाग में संगम करती है अलकनंदा नदी से। अब आपका एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा अलकनंदा और नंदाकिनी का संगम कहाँ पर होता है? तो ये होता है नंद प्रयाग में, ठीक है। तो ये याद रखने वाला क्वेश्चन है, नंद प्रयाग में होता है अलकनंदा और नंदाकिनी। इससे पहले हमने पढ़ा विष्णु प्रयाग, उसमें होता है अलकनंदा और पश्चिमी धौली गंगा का, ठीक है। अब नंद प्रयाग से अलकनंदा नदी कहाँ को बढ़ती है? आगे को बढ़ती है। आगे को बढ़ने के पश्चात ये कहाँ पहुँचती है? कर्णप्रयाग पहुँचती है, ठीक है। कर्णप्रयाग पहुँचने के बाद अलकनंदा नदी में एक और नदी मिलती है जिसको हम लोग जानते हैं कर्ण गंगा या फिर पिंडर नदी के नाम से, ठीक है। कर्ण गंगा या फिर पिंडर नदी के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है। पिंडारी ग्लेशियर से निकली पिंडर नदी जो बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, तो यहाँ पर से निकलने के पश्चात ही कहाँ पर मिलती है? कर्णप्रयाग में जाके अलकनंदा नदी से मिलती है, ठीक है। कर्णप्रयाग में किसका संगम होता है? कर्णप्रयाग में होता है अलकनंदा और पिंडर नदी का संगम। पिंडर नदी को ही कर्णगंगा के नाम से भी जाना जाता है। और ये जो पिंडर कर्णगंगा नदी है ये बागेश्वर में स्थित पिंडारी ग्लेशियर के आ, समीप से निकलती है, यानी पिंडारी ग्लेशियर से निकलती है। अब देखिए हमने तीन प्रयाग पढ़ लिए। कर्ण प्रयाग से जब अलकनंदा नदी आगे को निकलती है, आगे को बढ़ती है, तो उसमें एक नदी मिलती है। कौन सी नदी? इसमें मिलती है मंदाकिनी नदी, ठीक है। अब आगे को जैसे बड़ी इसमें मंदाकिनी नदी मिली, कौन सी जगह पर? ये मिली हमारा रुद्रप्रयाग पर, ठीक है। जो रुद्रप्रयाग है, रुद्रप्रयाग पर इसमें एक नदी मिलती है जिसको हम लोग जानते हैं मंदाकिनी नदी से। अब बेसिकली देखिए मंदाकिनी नदी के बारे में हम लोग थोड़ा सा देखेंगे तो जो ये मंदाकिनी नदी है ये निकली हमारा रुद्रप्रयाग से, ठीक है। रुद्रप्रयाग से मंदाकिनी नदी निकलती है। मंदाकिनी नदी नदी जो बेसिकली रुद्रप्रयाग में जो केदारनाथ है, केदारनाथ के समीप एक श्रेणी है जिसको हम लोग मंदरांचल श्रेणी के नाम से जानते हैं, ठीक है। केदारनाथ के समीप ही मंदरांचल श्रेणी है। मंदरांचल श्रेणी वह जो मंदरांचल हिमनद है इसी के समीप से निकलती है मंदाकिनी नदी। तो आपको पता चल गया होगा जो केदारनाथ है, बेसिकली रुद्रप्रयाग में जो केदारनाथ है, केदारनाथ के समीप पर ही क्या है, मंदरांचल श्रेणी है या हिमनद है, यहीं पर से निकलती है मंदाकिनी नदी। अब जैसे ही मंदाकिनी नदी आगे को बढ़ी तो इसमें एक नदी, नदी मिलती है मधुगंगा, जो कहाँ पर मिलती है? काली मठ में, ठीक है। जो काली मठ है, काली मठ में इसमें एक नदी मिलती है जिसको हम लोग जानते हैं मधुगंगा के नाम से। काली मठ में इसमें मधुगंगा मिली मंदाकिनी नदी में, ठीक है। तो अब मंदाकिनी नदी यहाँ से आगे बढ़ी और रुद्रप्रयाग तक पहुँचती है। अब रुद्रप्रयाग में पहुँचने के बाद ये अलकनंदा नदी से मिल जाती है, ठीक है। इसी को हम लोग चतुर्थ प्रयाग यानी चौथे प्रयाग के नाम से भी जानते हैं रुद्रप्रयाग को। इससे पहले हमने तीन प्रयाग देखे, विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग। अब हम बात कर रहे हैं रुद्रप्रयाग की, जिसमें कौन सी नदी मिल गई? मंदाकिनी नदी मिल गई, जो मंदरांचल श्रेणी से निकली, जिसकी सहायक नदी कौन सी है? मधुगंगा, जो कालीमठ में उससे मिली। और ये लास्ट में क्या करती है? रुद्रप्रयाग नाम के स्थान पर अलकनंदा नदी से मिल जाती है। अब यहाँ पर संगम हो जाता है अलकनंदा और मंदाकिनी का। तो ये एग्जाम में बनेगा, अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम कहाँ पर होता है? तो ये होता है रुद्रप्रयाग में, ठीक है। अब रुद्रप्रयाग से भी जो अलकनंदा नदी है वो आगे को बढ़ती है, ठीक है। रुद्रप्रयाग से मंदाकिनी नदी, सॉरी अलकनंदा नदी क्या होती है, आगे को बढ़ती है। और फाइनली जो पंच प्रयाग है यानी देवप्रयाग, देवप्रयाग तक ये पहुंचती है, ठीक है। अब इससे पहले हमने बात कर ली थी भागीरथी नदी की, जो ऑलरेडी देवप्रयाग पहुंच चुकी थी। अब हमने अलकनंदा नदी को भी देवप्रयाग पहुंचा दिया। तो यहाँ से आने वाली जो पश्चिम से आने वाली नदी है, पश्चिमी क्षेत्र से, वो भागीरथी नदी, और ये पूर्वी क्षेत्र से आने वाली नदी जो है ये अलकनंदा नदी, इन दोनों का संगम हो गया अब देवप्रयाग में। अब यहीं पर से आगे को ये गंगा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। कहाँ पर से? देवप्रयाग के बाद ही अलकनंदा और भागीरथी नदी का जहाँ पर संगम होता है, यहीं पर से इसको गंगा के नाम से जाना जाता है। अब देखिए जो यहाँ से भागीरथी नदी निकलती है, भागीरथी नदी को सास के नाम से जाना जाता है, और यहाँ पर से जो अलकनंदा नदी आई थी, अलकनंदा नदी को बहू के नाम से जाना जाता है, यानी इनको सास बहू के नाम से जाना जाता है। अब बेसिकली अलकनंदा नदी में बहुत सारी नदियाँ मिली, जैसे वसुधारा, कंचनगंगा, सीरगंगा, रुद्रगंगा, अमृतगंगा, सोनधारा, इस काफ़ी सारी नदियाँ इसमें मिली। बेसिकली जो हमारा पंच प्रयाग है, पंच प्रयागों में इनसे पांच नदियां जो इंपॉर्टेंट नदियां हैं वो मिलती है, वही आपको याद करने हैं, ठीक है। जैसे पश्चिमी धौली गंगा है, नंदाकिनी है, पिंडर नदी, मंदाकिनी, ये सारी नदियां कौन-कौन सी जगह पर और कहां-कहां से निकल के संगम करती है। अब हम लोग फाइनली पहुंच चुके हैं देवप्रयाग में, ठीक है। अब देवप्रयाग से हम लोग आगे को बात करेंगे। तो देवप्रयाग से क्या हो जाता है, जो, जो जो भागीरथी और अलकनंदा नदी थी, अब यहाँ पर से ये गंगा के नाम से जाने जाते हैं और गंगा के नाम से ये आगे को बढ़ते हैं और देहरादून का कुछ हिस्सा कवर करते हुए ये सीधे एंटर कहाँ करते हैं, हरिद्वार में एंटर करते हैं, ठीक है। हरिद्वार में जैसे ही ये एंटर करते हैं तो हरिद्वार से इसमें एक ऊपरी गंगा का निर्माण करा गया है, ठीक है। इसमें क्या किया गया है, ऊपरी गंगा का निर्माण करा गया है हरिद्वार में। तो हरिद्वार में गंगा बहुत सारे भागों में बढ़ जाती है। जो मेन जो नदी है ये कन्नौज से होते हुए आगे को यूपी की तरफ निकल जाती है, ठीक है। कन्नौज से होते हुए यूपी की तरफ निकल जाती है। लेकिन इसकी जो दूसरी शाखा होती है जिसको हम लोग ऊपरी गंगा के नाम से जानते हैं, वो आगे को बिजनौर से आगे बढ़ते हुए आगे को मुजफ्फरनगर से होते हुए आगे को बढ़ती है गंगा के पैरेलल, ठीक है। गंगा के पैरेलल ही ये मुजफ्फरनगर से आगे को बढ़ती है ऊपरी गंगा, और यहाँ कन्नौज से आगे को ये जो गंगा नदी है ये यूपी में एंटर कर लेती है। तो ये तो था हमारा भागीरथी और अलकनंदा उपतंत्र। अब हम लोग बात करेंगे नयार उपतंत्र की, ठीक है। तो नयार उपतंत्र की हम लोग बात करते हैं। बेसिकली नयार उपतंत्र क्या है, क्योंकि ये भी गंगा नदी की प्रमुख सहायक नदियों में से एक है नयार। चलिए तो हम लोग बात करते हैं नयार उपतंत्र की। इसको थोड़ा ये ज़्यादा यहाँ पर कॉम्पैक्ट हो गया है तो ज़्यादा समझ नहीं आएगा, तो इसलिए मैं नयार नदी को थोड़ा सा अलग बताता हूँ, ठीक है। तो देखिए ये हमारा टिहरी है, ये टिहरी है, ये बीच में रुद्रप्रयाग हो गया और ये हमारा पौड़ी गढ़वाल हो गया, ठीक है। तो इसको हम लोग समझते हैं। तो देखिए गंगा नदी और देखिए जो देवप्रयाग है, देवप्रयाग से गंगा नदी आगे को बढ़ती है, ठीक है। देवप्रयाग से गंगा नदी क्या होती है, आगे को बढ़ती है और देहरादून में और हरिद्वार को होते हुए वो यूपी में एंटर करती है। अब जैसे ही देवप्रयाग से थोड़ी ही दूरी पर आगे पहुंचती है कौन सी नदी, गंगा नदी, ठीक है। देवप्रयाग से थोड़ी दूरी पर आगे पहुंचती है तो वहाँ पर ब्यास घाट, पौड़ी में जो ब्यास घाट है, ब्यास घाट के आसपास एक स्थान है जिसका नाम है फूलचट्टी, यानी ये वाला स्थान।
ठीक है, ये वाला स्थान है जिसको हम लोग जानते हैं फूलचट्टी के नाम से। तो फूलचट्टी नामक जो स्थान है यहाँ पर बाईं ओर से नयार नदी मिलती है, यानी यहाँ पर से इसमें कौन सी नदी मिली, नयार नदी इसमें मिलती है। ठीक है, बाईं ओर से इसमें कौन सी नदी मिली, नयार नदी मिली। अब बेसिकली जो नयार नदी है वो कहाँ से निकलती है, क्या क्या चीज़ें होती है, इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। यहाँ पर देखिए जो दूधातोली श्रेणी है, दूधातोली श्रेणी से निकली पश्चिमी नयार, और जो जमखोली धार श्रेणी है, जमखोली धार श्रेणी से निकलती है पूर्वी नयार। ठीक है, दूधातोली के ही उत्तर पश्चिम ढाल पर क्या है, जमखोली धार श्रेणी है। इसी जमखोली धार श्रेणी से क्या निकलती है, पूर्वी नयार निकलती है। पूर्वी नयार और पश्चिमी नयार का जो संगम होता है ये होता है सतपुली के आसपास। ठीक है, जो पौड़ी में सतपुली नामक जगह है, सतपुली नामक जगह पर ही इन दोनों नदियों का संगम होता है, पश्चिमी नयार और पूर्वी नयार का। इन दोनों का संगम होते ही ये नयार नदी के नाम से आगे को बढ़ती है। आगे को बढ़ने के पश्चात ही क्या होता है, फूलचट्टी नामक स्थान पर क्या हो जाता है, फूलचट्टी नामक स्थान पर गंगा में मिल जाती है। ठीक है, फूलचट्टी नामक स्थान पर ये क्या हो जाती है, गंगा नदी में मिल जाती है। इस तरीके से गंगा नदी क्या हो गई, गंगा नदी में क्या हो गई, नयार नदी मिल गई। अब देखिए गंगा नदी की एक और फेमस बहुत इंपॉर्टेंट नदी है जिसको हम लोग जानते हैं पश्चिमी रामगंगा के नाम से। देखिए जो पश्चिमी रामगंगा है ये बेसिकली निकलती कहाँ से है, पश्चिमी रामगंगा निकलती है दूधातोली श्रेणी, यानी जो दूधातोली श्रेणी है ये चमोली, पौड़ी, अल्मोड़ा इन सारी जगहों पर फैला हुआ है। बेसिकली ये हमें अगर मान ले ये हमारा क्या है, दूधातोली श्रेणी है। दूधातोली श्रेणी से निकलती है हमारी पश्चिमी रामगंगा। ठीक है, पश्चिमी रामगंगा दूधातोली श्रेणी से निकलने के बाद थोड़ा सा आगे पहुँचती है। जैसे आगे पहुँचती इसमें यानी बागेश्वर से आने वाली एक कोसी नदी, जो बागेश्वर से निकलने वाली कोसी नदी है, ये यहाँ पर इसका संगम होता है। ठीक है, कन्नौज से थोड़ा पीछे पर इसका क्या हो जाता है, आ, संगम होता है। बेसिकली अगर हम लोग कोसी नदी की बात करें तो ये निकलती है धार पानी धार, यानी धार पानी धार नामक स्थान से। धार पानी धार नामक जो स्थान है ये बेसिकली कौसानी बागेश्वर के पहाड़ियों पर स्थित है। कौसानी बागेश्वर की पहाड़ियों पर स्थित है धार पानी धार नामक जगह। ये जो कोसी नदी है यहाँ पर से निकली और रामगंगा में ये मिल जाती है। ठीक है, रामगंगा में ये मिल जाती है। और इसकी जो लेंथ है बेसिकली इसकी जो लेंथ है वो है 168 किलोमीटर। कोसी नदी की लेंथ है 168 किलोमीटर और रामगंगा की लेंथ है पश्चिमी रामगंगा की 155 किलोमीटर। तो ये ये दो नदियाँ हैं, ये रामगंगा की, ये रामगंगा हो गई और कोसी नदी हो गई। ये प्रमुख नदियां हैं जो क्या कहते हैं, किस में मिलती हैं, गंगा नदी में मिलती है। अब यहाँ पर इनका संगम हुआ, यहाँ पर से ये आगे को बढ़ती है पश्चिमी रामगंगा के नाम से, और कहाँ पर, कन्नौज के समीप ही ये गंगा नदी में मिल जाती है। ठीक है, यहाँ पर से दो नदियाँ निकली, एक कोसी नदी निकली बागेश्वर से, एक निकली क्या कहते हैं दूधातोली श्रेणी से एक नदी निकली पश्चिमी रामगंगा, ये दोनों यहाँ पर संगम करते हैं, कन्नौज के आसपास जाकर ये गंगा में मिल जाते हैं। तो इसकी दो नदियाँ हो गई, पश्चिमी रामगंगा और कोसी नदी, ठीक है। इसी के बाद इसमें एक दाबका नदी भी मिलती है, ठीक है, दाबका नदी भी नैनीताल के आसपास से आकर इसमें मिलती है। तो इस तरीके से जो गंगा नदी है फिर राज्य से बाहर हो जाती है। और उत्तराखंड में गंगा नदी की लेंथ बताएं तो 96 किलोमीटर है, क्योंकि देवप्रयाग से लेकर जहाँ तक ये आ, क्या कहते हैं उत्तराखंड में बहती है वहाँ तक इसकी जो लेंथ है वो है 96 किलोमीटर। तो इस तरीके से हमने गंगा नदी के जो तीनों उपतंत्र थे, तीनों उपतंत्रों को अच्छी तरीके से हमने पढ़ लिया, ठीक है। इसके बाद थोड़ा सा जो थ्योरी है, थ्योरी को हम लोग समझेंगे। तो देखिए हाँ, उत्तराखंड में गंगा नदी को देवप्रयाग के बाद जाना जाता है, यानी उत्तराखंड में गंगा नदी को किसके बाद जाना जाता है, देवप्रयाग के बाद ही जाना जाता है, क्योंकि देवप्रयाग में क्या होता है, अलकनंदा और भागीरथी का संगम होता है, वहाँ पर से ही संगम के बाद ये गंगा नदी बनती है, जिसके बाद इसको गंगा के नाम से जाना जाता है। और 96 किलोमीटर चलने के बाद, यानी इतना पाथ तय करने के बाद ये हरिद्वार के बाद यूपी में एंटर कर जाती है, यानी राज्य से बाहर हो जाती है। गंगोत्री से देवप्रयाग तक इसको भागीरथी के नाम से जानते हैं, क्योंकि गंगोत्री जो गंगोत्री हिमनद है उसके समीप जो गोमुख है, गोमुख से हमारा क्या निकला, क्या निकली, भागीरथी नदी निकली। गोमुख से आते हुए देवप्रयाग तक पहुंची और संतोपथ हिमनद से जो अलकनंदा नदी निकली, अलकनंदा नदी और भागीरथी का संगम हो गया देवप्रयाग में। देवप्रयाग में संगम होने के पश्चात इसको गंगा के नाम से जाना गया, ठीक है। इसके बाद देखिए ब्यास घाट के पास फुलचट्टी नामक स्थान पर बाईं ओर से नयार यानी नाद गंगा इसमें मिलती है, जो कि मैंने मैप में आपको बताया। लेफ्ट साइड से इसमें क्या मिलती है, एक फुलचट्टी नामक जगह पर इसमें नयार नदी मिलती है, जिसको नाद गंगा के नाम से भी जाना जाता है। देहरादून के ऋषिकेश में दाईं ओर से चंद्रभागा नदी और फिर आगे बढ़ने पर दाईं ओर से रायवाला के पास सौंग नदी इसमें मिलती है, ठीक है। इसमें ऋषिकेश के पास दाईं ओर से चंद्रभागा नदी मिलती है और आगे बढ़ने पर दाईं ओर से इसमें एक सोंग नदी भी मिलती है। सोंग नदी की सहायक नदियां हैं सिसवा नदी, वाल्दी नदी, विद्यालना नदी और राव नदी। ये सारी नदियाँ इसकी क्या है, सहायक नदियाँ हैं सौंग नदी की। इसके पश्चात हरिद्वार जिले में गंगा में रमतऊ तथा सोलानी नदियाँ मिलती हैं। अब हरिद्वार जिले में पहुँचते इसमें रमतऊ नदी और सोलानी नदियाँ इसमें मिलती हैं। देवप्रयाग से हरिद्वार तक की सीमा तक अर्थात राज्य में गंगा की लंबाई कितनी है, टोटल 96 किलोमीटर है। यानी देवप्रयाग से ये संगम करने के बाद आगे को बढ़ी गंगा के नाम से और हरिद्वार की सीमा यानी यूपी और हरिद्वार के बॉर्डर तक इसकी जो लेंथ है वो है 96 किलोमीटर। इसके बाद ये यूपी में एंटर करती है। इसके बाद हम लोग देखेंगे भागीरथी उपतंत्र को, ठीक है। देखिए इसके बाद हम लोग भागीरथी उपतंत्र है, फिर उसके बाद अलकनंदा उपतंत्र है, नयार नदी उपतंत्र है और पंचप्रयाग हैं। तो इनके बारे में हम लोग अगले सेशन में बात करेंगे, क्योंकि वीडियो ऑलरेडी लंबी हो चुकी है। तो ये थियोरेटिकल वाला हम अगले सेशन में रखेंगे। इसके बाद जो हमारा अगला जो आएगा वो आएगा हमारा काली नदी उपतंत्र, ठीक है। काली नदी तंत्र को हम लोग इसके बाद पढ़ेंगे। काली नदी तंत्र काफ़ी ज़्यादा ईजी है, बाकी इसका जो मैप है वो ईजी है, कॉम्पैक्ट नहीं है ज़्यादा, इसको समझने में थोड़ा ईजी रहता है। जैसे गंगा है, गंगा में भागीरथी, अलकनंदा, नयार तीन उपतंत्र पढ़ने होते हैं तो थोड़ा सा मैप कॉम्पैक्ट बन जाता है। ये वाला मैप थोड़ा सा ईजी है, इसको हम लोग इसके आने के आने इसके तीसरे वाले सेशन में पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। होप करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई, वीडियो को मेक श्योर लाइक जरूर करना। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। Take care and bye bye.